पेट गुरू का नया एपिसोड और आपका स्वागत करता हूँ मैं अच्छू आप लोगों का दोस्तों कुछ दिन पहले आप लोगों को यूनिटी कप में मिले के गया था वो गंटो वाली टूनामेंट थी इस बार यह आखरी कभूतर वाली टूनामेंट है कुछ उस्ताज आज जो फंक्षन है वह फंक्षन हो रहा है तो सभी टोफी और वितरुभन होगी तो मुझे मिला गया है तो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ तो सारे उस्ताद के फोटो लगे हुए हैं एमदाबाद से बड़े बड़े उस्ताद यहां पर आये हुए हैं और बच्चे सारे आने वाली जनरेशन है जो आगे खबूत और उड़ाएंगे ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट की स्टाइल में आज का से वह भी यहां पर उस्ताद यहां पर बेठे हैं आपको सामने दिखेंगे अभी टूनामेंट का जो वीडियो बना रहा हूं वह एमनू टूनामेंट हुआ है अभी दोस्तों यह गाना बज़ रहा है गाने के बाद फिर से हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं ठीक है सारी उस्ताद यहां पर बेठे हुए हैं औरंग जेब भाई को आप जानते हैं पिछले यूनिटी को और्गेनाइस किया था मोसिन घान जी का आप नाम जानते हैं आप लोग क्योंकि हमने पिछले वीडियो में बनाया था और सभी से लगबग हम पिछले वीडियो में मिल चुक अकूब भाई के नाम से फेमस है और इनका उस्ताद इनका जो अब दोस्तों अब दोस्तों अब दोस्ताद का स्वागत किया जा रहा है तो इस तरीके से कुछ प्रोग्राम आगे बढ़ रहा है अब इसमें गाना आ रहा है तो मैं बोल नहीं पा रहा हूं ठीक है फिवल्ली पार्टी की तरफ से यह प्रुणामेंट रखा गया था तो एमनूर पार्टी का इंट्रोडक्शन तो बनता है दोस्तों तो इमनूर पार्टी पार्टी का इंट्रोडक्शन हमारे दोस्त करवाएंगे और इस में किसका प्राइस कि पार्टी के ओनर है फेजुबाई और पको उस्ताथ संधोर उसको भाग मिलेगा जिसमें यह पकोबाई बोलेंगे उसको भाग मिलेगा और ये टूनामेंट में पोन जीता है इस बार ये टूनामेंट के अंदर आखरी वाली थी गर्मी में उसके अंदर अपने यह राहिल भाई है एंब नूर पाटी से बिलोंग करते तो राहिल भाई का first position पर आये थे फुर्स्ट नाम लगा पर गर्मियों में और अपने यह घंटे-वाली जो उडि थी ठंडी में उसके अंदर फर्स्ट पोजीशन पर ये भाई आये थे सारुक भाई एम नूर पाटी से बिलोंग करते ये भी और इनके साथ कभूतर उड़ाए थे और 38 गंटा और उपर कुछ मिनिट बने थे साथ कभूतर में उसमें वही टूनामेंट में सेकंड नंबर अपने खलील भाई आये थे जो पको भाई के बड़े भाई है तो दोस्तों माशालला देख सकते हैं कि यहां पर विनर भी आपके सामने है ठीक है एक और विनर आपको मिलवा देते सल्मान भाई नाम है न उनका जी यह इनका बताईए यह सल्मान भाई है विसाला विसाला साइन्स सोसाइटी में कभूतर पालते यह बाई और यह पार्टिसेपलोंग करते हैं सल्मन भाइनाम है आपको अगर टूनामेंट में पार्टिसिपेट करना है एमनू टूनामेंट में तो आप कर सकते हैं यह घंटे वाली भी उड़ाई थी इस बार जो गर्मियों में उड़ाई थी वह इन लोगों ने आखरी कभूतर वाली कर आए तो रहिल भाइप ऐसे कोन सा कभूतर पाले कि जिसकी वज़े से आपका नंबर पहला आया असलाम मेरे पास सभी देशी कभूतर है और कल से रहे बाजरे कल पर एक पर सब लोकल ही आके कभूतर है देशी कभूतर और उसको उनको खोराख अच्छी चैने बढ़िया स फाला कभूतर ऑड़ा जो जीता हो मेरा 12 बचके न अर्तलिस नेट का टाइम आया था आकरी वहागुतर कौन सा दा कि सलमान भाई ने कौन से कबूतर उड़ाए कि वह दूसरे नंबर पर आए असलाव लेगू नूना बोर्डर वारे हो इलावादी कल पर और कल दूंबर उड़ाए तो दोस्तों देखिए हर किसम के अलग-अलग कबूतर से भी विनर होते हैं अब दूसरे नंबर पर आ जाते मेंने सब यहां के लोकल कबूतर उड़ाए ते कल चे रहे कल पर रहे कल दूंबर ने बाजरे लोकल कबूतर उड़ाए ते मेरे उस्ताद की बहुत बड़ा रोल होता है आपको उस्ताद जो है वो गाइड करते हैं कि कबूतर वाजी में क्या खेल पानी करना है कितनी मेहनत करनी है क्या करना है उसके बाद आपका कभूतर, उड़ता है कभूतर, नहीं उड़ता है कभूतर, के पीछे की गई मेहनत उड़ती है क्या कमा जाएंने और आब अब दूसरे नंबर की तरफ बढ़ते तो आपके कोन से कभूतर दें मेरे बाद कल परें मोगरें ने से कभूतर है सब मुड़ा मुड़ा बात कि यहां वंदावात के पूतर आपने ना इक रोज को भी कभूतर नहीं है सब आके ही है सब देशी कभूतर कितने घंटे लेकर आए थे अपके मेरा घंटे लेकर आए लिए को पात्रीस घंटे लेकर आए थे इनके और आपके सारुक भाई कितने आए थे घंटे अब चलिए दूस्तों आगे बढ़ने से पहले एमनूर पार्टी के खलीफा जी है उनसे हम बात करते हैं और इनका 12 सीजन में सेकंड नंबर पे वह आये थे जी इसलाह अलेकुम तो माशालला आप कोन से कभूतर का सोक कर रहें और आप अपने मतलब हमारे व्यूवर्स को क्या कहेंगे कि किसे कभूतर पालने चाहिए कर देशी कभूतर कल परे जादा होते हींगे कल परे कल से और हमारे उस्ताद की सब मिरवानी इसकेंदर पको उस्ताद हमारे और मैं एमनूर तुनामिन का एमनूर पार्टी का खलीफाओं में तो दोस्तों हमने बहुत सारे लोगों से बाते की तो देखिए यहां पर मोटा मोटा यह मैं कह सकता हूंगा आप बहुत मेहंगे कभूतर खरीद के सोक मत करिये जो नए जनरेशन है जैसे यह हमारे आजकल की जनरेशन है जो कभूतर आगे उड़ाएंगे ठीक है तो उनको कहूंगा कभूतर महंगा मत लाइए आप 400-500-600 रुपे वारा कल सीरे का पर जोड़ा लाइए उस पर मेहनत करिए उसको उड़ाईए और फिर किसी उससाथ से नुष्के सीखिए तो धीरे धीरे इंशालला आप भी कभूतर बाजी सीख जाएंगे और साथ में अपना काम द यह मारे पको भाई है अमारे सरकेज जुवापरा और यह वेजलपूर महाशड़ा आज से पिले कोई टूरामेंट कराता निहीं था पको भाई ने स्टर्डिंग करिये और यह सरकेज जुवापरा यह जो चार विस्तर रहने होँआ पर 10 साल से यही अच्छा सोग करार है को बेद बाव कुझ नहीं यह चार विस्तार में अभी तक कोई ने टूरामेंट खोली है निए इसमें इंदू भाग लेते और मुसल्मान भी भाग लेते बहुत अच्छी बात है कि हमारे विस्तार में भी अब जो है टूरामेंट हो रही है और उसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया कि उन्होंने एक इनिशेटिव लिया है जैसे गुजरात में इनिशेटिव वीडियो बनाने का मैंने लिए मेरे पहले बहुत आए मेरे बात बह आपको बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहु वो लोगारो बोगा देन्स अने जीवा